नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं बी आर व्यू के आज की इस खास अपडेट में। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पार्ट थ्री result को लेकर के, पार्ट वन result को लेकर के, जो कि 2021 से 24 सेशन का पार्ट वन का result जो आना है और पार्ट थ्री result 2019 से 22 सेशन का जो है आना है। इसके ऊपर जो है कुछ समय पहले रिपोर्ट्स आपको देखने को मिली थी और क्या खबरें हैं। और आपको हम बता देना चाहते हैं 2020 से 23 सेशन के जितने भी छात्र छात्राएं हैं जिनका परीक्षा फॉर्म जो है कल से भरा जाना शुरू करवा दिया गया है। हालांकि आप सभी जो है आज से अपने अपने कॉलेज में जाकर के जो परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि हर एक कॉलेज जो अपने तरीके से नोटिस जो है निकालनी शुरू कर दी है और लगभग कॉलेज जो है एक मार्च तक जो है आखिरी जो है आपका फॉर्म एक्सेप्ट करेगी। तो इसके लिए जो है एक नोटिस जारी करा गया है यूनिवर्सिटी की तरफ से, जिसमें कि गाइडलाइन में बताया कि छात्रों को जो है बाईस फरवरी से लेकर के जो दो फरवरी तक परीक्षा फॉर्म जो है भरना है अपने कॉलेज में जाकर के। यूएमएस डिपार्टमेंट की तरफ से जो डाउनलोडेड जो फॉर्म आपको मिलेगा, यानी कि जो प्री फिल्ड फॉर्म मिलेगा, उसको वेरीफाई करते हुए जो है आपको जमा करना रहेगा फीस वगैरह। प्रोविजनल फॉर्म में अगर कुछ भी त्रुटि नजर आए तो उसे पेन से काट करके ही जो है जमा करें अपने कॉलेज में। और देखिए यहाँ पे परीक्षा नियंत्रक का पद जो है खाली है, जिसकी वजह से जो अधर में भविष्य जो है अटका हुआ है। पार्ट थ्री का जो result है 2019 से 22 सेशन का, वो अभी तक के जो जारी नहीं किया जा सका है। इनफैक्ट अभी तक के कॉपी भी चेक नहीं हो पाई है, अभी तक एक भी कॉपी में हाथ नहीं लगाया गया है। मैट्रिक की जो है परीक्षा खत्म हो चुकी है, इंटर की परीक्षा भी बहुत पहले ही खत्म हो चुकी है। हालांकि अगर हम इंटर मैट्रिक की बात करें तो उनकी कॉपी जो है काफ़ी जल्दी चेक होने वाली है और 15 अप्रैल तक जो है इनकी result जारी कर दी जाएगी, जहां पर कि दो लाख, तीन लाख और दस दस लाख कॉपियां होती है वो इतनी जल्दी चेक हो जाती हैं। लेकिन bihar university का जो कॉपी चेकिंग का कार्य अभी तक के शुरू भी नहीं हो पाया। कारण यह है, एक तो परीक्षा नियंत्रक नहीं है और उनकी जगह पे किसी को टेम्प्रोरली जो है अभी तक के बहाल भी नहीं किया गया है और ना ही नॉमिनेट करा गया है किसी शिक्षक को परीक्षा नियंत्रक के लिए। तो सोचिए इस यूनिवर्सिटी में आगे क्या होने वाला है। और अभी तक की उम्मीद जताई जा रही है कि नए परीक्षा नियंत्रक हो सकता है होली तक जो है नियुक्त कर दिए जाएंगे विश्वविद्यालय में, उसके बाद ही जो कोई भी कार्य स्टार्ट हो पाएगा। और यहाँ पे अखबार की माने तो पार्ट थ्री की result जो है मार्च के अंत तक जारी की जा सकती है। अब ये कौन सा चमत्कार होगा रातों रात जो कि मार्च के अंत तक जो result जारी हो जाएगा और छात्र एवं छात्राएं बीएड के लिए शायद कहीं जो है अपना एंट्रेंस फॉर्म भर पाए। हालांकि बहुत सारे छात्र एवं छात्राएं पूछ रहे हैं कि बीएड का फॉर्म जो है हम एडिट मार्कशीट करके अपलोड करेंगे तो क्या हो जाएगा। तो देखिए आपका जो है एडमिट कार्ड भी आ जाएगा, आप एग्जाम भी दे लीजिएगा, लेकिन दिक्कत क्या है कि जब आपका मार्कशीट वेरिफिकेशन होगा, फिजिकल वेरिफिकेशन, उसमें आप जो अटक जाइएगा, क्योंकि आपने जो ऑनलाइन में मार्कशीट अपलोड करा है वो मैच नहीं करेगा, तो आपका फॉर्म ऑटोमेटिकली रिजेक्ट हो जाएगा। तो कुछ भी जो आपको इसमें कानूनी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके पास पैसा है और अगर आप चाहते हैं कि इस बार अटैम्प्ट दे तो मार्कशीट एडिट करके अपलोड कर दीजिए। बहुत सारे छात्रों ने किया भी है करके जो आप देख सकते हैं। मुझसे सभी पूछ रहे हैं कि आप बताइए कि result कब तक के पार्ट थ्री का आ सकता है। तो अप्रैल तीस तक जो है आपका पार्ट थ्री का result आ सकता है, क्योंकि अभी आपका कॉपी चेकिंग का कार्य नहीं शुरू हुआ है, तो आपको जो है वेट करना ही पड़ेगा। और जो भी प्रमोटेड छात्र एवं छात्राएं हैं वो सभी अपना जो पार्ट टू का परीक्षा फॉर्म भरेंगे अपने अपने कॉलेज में जाकर के। देखिए पीयूपी कॉलेज भी जो नोटिस निकाल चुकी है, इन्होंने भी बता दिया कि बाईस फरवरी से लेकर के एक मार्च तक जो है परीक्षा फॉर्म जो है भरा जाएगा, जिसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाले डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैंने पहले ही आपको बता दिया है, आपको अपने कॉलेज जाना है। और रही बात की बहुत सारी कॉलेज जो ऑनलाइन जो है फीस ले रही है, पीयूपी भी जो ऑनलाइन फीस ले रही है, इसके वेबसाइट पे आप ऑफिशियली जाइए, वहाँ से जो आप फी पेमेंट करिए, चालान जनरेट करिए, उसके बाद चालान निकाल करके एग्जामिनेशन फॉर्म के साथ अटैच करिए। एग्जामिनेशन फॉर्म भी जो है इन्हीं के वेबसाइट पे लगाया गया है, वो आपको खुद ही प्रिंट आउट करना है और खुद ही जो है उसके साथ सारा डॉक्यूमेंट अटैच करना है। और एल एन टी कॉलेज ने भी जो है अपना सूचना पत्र जारी कर दिया है, जिस पर कि उन्होंने बताया कि जो फीस है वो ऑनलाइन के माध्यम से ही जमा करा जाएगा। इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आपको जो फीस जमा करना रहेगा, फीस जमा करने का जो चालान होगा उसको प्रिंट कर करके जो है वो एग्जामिनेशन फॉर्म के साथ लगाते हुए जो है आपको जमा करना रहेगा सारा डॉक्यूमेंट वगैरह, ठीक है। डॉक्यूमेंट का डेटा दिया गया है, फीस का नीचे स्ट्रक्चर बताया गया है। साथ ही साथ आपको हम बता देना चाहते हैं अपना पार्ट वन का मार्कशीट लेना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। पहले पार्ट वन का मार्कशीट लीजिएगा, उसका जो फोटो कॉपी कराइएगा, जेरोक्स लगाते हुए जो आपको फॉर्म भर करके जो जमा करना रहेगा। रही बात आरडीएस कॉलेज के जो भी छात्र छात्राएं, आरडीएस कॉलेज का अभी तक कोई भी नोटिस जारी नहीं किया गया है। आज शाम तक आरडीएस कॉलेज का नोटिस देखने को मिलेगा। एमडीडीएम कॉलेज का भी नोटिस आज शाम तक जो है देखने को मिल सकता है। तो आज की खबर में यही सारी जो अपडेट्स थी। अगर आपको ये खबर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, आपका क्या सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।